नमस्कार दोस्तों, Ranjit Tanjore Art में आपका स्वागत है। आ, मैं आपके लिए वापस जो तीन माता जी की पेंटिंग बन रही थी उसका वीडियो लेके आया हूँ। एक वीडियो परसों ने अपलोड किया था, एक कल किया और एक वापस मैं अपलोड आज कर रहा हूँ। तो ती, तीसरी पेंटिंग है हमारी ये जो माता जी की पेंटिंग बन रही है, नवरात्रि स्थापना में वो पेंटिंग लगेगी। और इसके मैंने कम से कम सात वीडियो पहले बनाए, ये आठवां वीडियो है। तो किसी को अगर देखना हो कि भाई कैसे ये पेंटिंग मॉडल बना है, कैसे एम्बोज हुआ है, कैसे थोड़ा थोड़ा काम हुआ, तो मैंने step by step, step one, step two, step three सारा बनाया हुआ है। तो किसी को अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए सुपर थ्री Tanjore painting या माता जी की पेंटिंग कैसे बनी है, तो उस सारे वीडियो को आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि उसी सारे देखेंगे तो आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि ये पेंटिंग किस तरह से बनती है। तो मेरा आप लोगों से यही निवेदन है कि अगर आपको सारे वीडियो देखोगे तो पूरा आपको पता चल जाएगा कि पेंटिंग स्टार्ट कैसे हुई, मॉडल कैसा बना, मिट्टी में सबसे पहले मिट्टी की मूर्ति बनी, उसके बाद डाई बनी और उसके बाद में फाइबर का मॉडल निकला, उसके बाद में काम स्टार्ट हुआ। तो अभी सबसे पहले मैंने सरस्वती माता जी का वीडियो अपलोड किया था परसों दिन, और आज कल किया था मैंने शेरावाली माँ का, और आज हुई है ये ये कालका माता। इनको पूरा टाइम पीरियड में देना था, पूरा महीना भर लग गया हम सबको, और रात दिन हमने काम किया और उसके बाद ही ये पेंटिंग कंप्लीट हुई। हमारा यही है कि अगर किसी को टाइम दिया है कि ये पेंटिंग इतनी तारीख को देंगे तो हम इतनी उतनी ही तारीख को देते हैं, क्योंकि अभी जो तीन पेंटिंग बनी है, अगर नवरात्रि बाद अगर मैं कंप्लीट कर, करता हूँ तो क्लाइंट के किसी काम की नहीं है। तो रात दिन लग के और मैंने ये पेंटिंग कंप्लीट की है, और दूसरे वीडियो जो दो वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। अब ये तीसरा वीडियो पेंटिंग का, तीसरी पूरी कंप्लीट पेंटिंग का वीडियो है, वो मैं आपको कर रहा हूँ। तो मैं दिखा रहा हूँ कि कालका माँ की पेंटिंग कैसे बनी। तो आइए आइए दोस्तों, दिखाता हूँ मैं आपको कालका माँ की। ये ये जो पेंटिंग बनी है, जैसे शेरावाली माँ, सरस्वती माता और कालका माँ, सबकी साइज़ लगभग फिक्स एक ही है। ये चौवालीस इंच बाय अड़तालीस इंच, मतलब फोर्टी फोर बाय फोर्टी एट, उनके जगह यही थी। और माता जी का ही उन इंतज़ार उन क्लाइंट को हो रहा है, क्योंकि उनको बहुत बड़े स्तर पे ये सजाना है और नव नवरात्रि में माता की स्थापना करनी है। तो देखो बहुत भाव से हमने पेंटिंग बनाई है, और लगता है अब अब हमारा सारा अच्छा होगा, क्योंकि पेंटिंग नवरात्रि में बनना मतलब बहुत भाग्य की बात है। और जहाँ जाएंगे उनकी तरक्की हो, दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की हो, क्योंकि माता की कृपा जिसको मिल गई है तो उसको और क्या चाहिए ज़िंदगी में। तो मैं आपको पास से दिखाता हूँ, देखिए ये माँ का काली रूप है और मुंड माला पहन रखी है माता ने। माँ को बहुत ही विषम परिस्थिति में ही रौद्र रूप देखने को मिलता है। माँ को अगर गुस्सा आ गया तो उसको शांत करना बहुत मुश्किल होता है। तो जब माता जी को गुस्सा आया और उनका गुस्सा शांत नहीं हो रहा था राक्षसों का वध करने के बाद, आप देख ही रहे हैं कि राक्षसों के हाथ पहन रखे हैं कमर पर और मुंड माला ले रखे, एक एक राक्षस का सर हाथ में ले रखा है महिषासुर का। और महिषासुर नहीं, शायद ये रक्त बीज है, क्योंकि इसकी रक्त की एक बीज बूंद भी गिरती है तो वापस सौ राक्षस पैदा होते थे। तो माता ने रक्त की बूंद नीचे ज़मीन पे नहीं गिरे, इसलिए कटोरे में रक्त सारा इकट्ठा किया है, जिससे और राक्षस पैदा नहीं हो। और जब राक्षस जब पूरा वध कर दिया राक्षसों का, उसके बाद में माता जी का गुस्सा शांत नहीं हो रहा था, तो उस कंडीशन में फिर भगवान ने युक्ति लगाई कि भगवान खुद माता के रास्ते में आ गए। और जब माता ने शंकर भगवान के ऊपर पाँव रख दिया, तब उनको ज्ञान हुआ अरे ये मैंने क्या किया, मेरे पति के ऊपर पाँव रख दिया। तो उसके बाद उनका गुस्सा शांत हुआ है। तो ये तीसरी पेंटिंग हमारे यहाँ से कंप्लीट हुई है और ये मेरा आठवां वीडियो है। तो बहुत सुंदर बनी है पेंटिंग। आप लोगों को कैसे कैसी लगी आप कमेंट कर सकते हैं। तो ये माँ का रौद्र रूप है, काली माँ कहते हैं इनको।
तो हमारी विशेषता यही है कि अगर हमने टाइम टाइम दिया किसी पेंटिंग का तो हम उस टाइम पे हर हालत में पूरी कंप्लीट करते हैं पेंटिंग, क्योंकि हम उसको भगवान का आदेश मानते हैं। अगर अगर कोई क्लाइंट हम कोई भी पेंटिंग पसंद करता है तो वो हमको टाइम पे देना मेन रहता है। अगर टाइम पे नहीं दी तो उस उसके किसी काम की नहीं होती है पेंटिंग। तो हमारी विशेषता यही है। तो जिस भी किसी को, को आ, किसी भी तरह से कोई भी भगवान की पेंटिंग बनवाना हो या और भी किसी तरह से दूसरी पेंटिंग बनवाना हो, मॉडर्न आर्ट हो, रिलीफ पेंटिंग हो, तो सारी चीज़ हम बनाते हैं और हम लोग सिखाते भी हैं। हमारा यहाँ पर Gautam Nagar में इंस्टीट्यूट है और आप लोग हमारे यहाँ Gautam Nagar में आके भी सीख सकते हैं। और इसके अलावा हम होम टीचिंग भी देते हैं पूरे एनसीआर में, तो आप चाहो तो हमसे होम टीचिंग भी ले सकते हैं और घर पे जाके भी हम क्लास देते हैं। मेरी डॉटर पायल वैष्णव वो भी इसी व्यवसाय में लगी हुई है और वो भी क्लास देती है। तो किसी को चाहिए कि भाई हमको लेडी टीचर ही चाहिए तो फिर पायल क्लास लेती है। बाकी फाइनल जो फिनिशिंग होती है वो मैं करता हूँ। तो दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो कैसे लगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, bell icon को ज़रूर दबाएं और जितना आप सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे तो उतना ही लोगों को पता चलेगा कि इस तरह का काम भी होता है और सिखाते भी हैं हम लोग। तो अपनी राय, कमेंट्स जो भी है आप ज़रूर दें। जय हिंद दोस्तों।